बांग्लादेश में क्या प्रॉब्लम चल रहा है और क्यों वहां से शेख हसीना मैडम को हटना पड़ा? सर बांग्लादेश का जो इशू है ये आरक्षण को लेके है सर। वहाँ पे जो भी लिबरेशन 1971 में पार्टिसिपेट किए थे उनके फैमिली मेंबर्स को सर 30% आरक्षण दिया गया, जो कि फिर बाकी अदर स्टेक होल्डर्स को इंक्लूड करके 56% हो गया और 2018 में सर इसको हटा दिया गया था। लेकिन वापस से जो कोर्ट इसको फिर से स्टार्ट करने को बोला तो उसको लेके सर विरोध हुआ। क्या आपको लगता है कि इसमें विदेशी ताकत भी शामिल है? सर ऐसी न्यूज़ सामने में आ रही है कि अमेरिका ने एक आइलैंड पे जो है अपना मिलिट्री बेस सेटअप करने का परमिशन शेख हसीना मैडम से मांगा था, लेकिन जो है मैडम ने इनकार कर दिया और कहीं ना कहीं यहाँ पे सीआईए का भी हाथ बताया जा रहा है और कुछ लोग यहाँ पे पाकिस्तान आईएसआई का भी हाथ बोल रहे हैं। तो आपको क्या लगता है सर, जिस हिसाब से अवामी लीग के जो फाउंडिंग फादर हैं शेख मुजीबुर रहमान, उनकी मूर्ति तोड़ी जा रही है, उनके नेताओं को मतलब टारगेट किया जा रहा है, तो सर मुझे लगता है कि अमेरिका का हो ना हो लेकिन सर पाकिस्तान के आईएसआई का सर इसमें ज़रूर हाथ है सर। अच्छा, वहाँ पे एक इंटरिम गवर्नमेंट की स्थापना की गई है, उसके अध्यक्ष आप बता सकते हैं कौन है? सर वहाँ पे फेमस इकोनॉमिस्ट और माइक्रो फाइनेंस के जनक मोहम्मद यूनुस को सर अध्यक्ष बनाया गया है। क्या भारत को नई सरकार से रिलेशन रखना चाहिए? सर बांग्लादेश हमारा सबसे बड़ा पड़ोसी है और हम देखते हैं कि हमको तीन चार बेनिफिट है हम अच्छा रिलेशन रखने से। कहते भी हैं सर कि आप अपने दोस्त चेंज कर सकते हैं लेकिन अपने पड़ोसी नहीं। तो सर जो नॉर्थ ईस्ट है जो इतना अनस्टेबल चलता है, उसमें जो स्टेबिलिटी आई है उसमें कहीं ना कहीं बांग्लादेश का सपोर्ट रहा है सर। प्लस जो हमारा कनेक्टिविटी प्रॉब्लम था कि जो हमको नॉर्थ ईस्ट जो जाना होता था वो चिकन नेक से जाना होता था और काफ़ी टाइम लगता था, जब से हमारा बांग्लादेश के साथ संबंध बढ़िया हुआ है तो 1600 किलोमीटर सर वो डिस्टेंस कम हुआ है और साथ ही साथ रिफ्यूजी प्रॉब्लम भी सॉर्ट आउट करने में मदद मिलती है सर। कौन कौन से राज्य हैं जिनकी सीमा बांग्लादेश से लगती है? सर पांच राज्य हैं सर, आसाम, वेस्ट बंगाल, मेघालय, मिजोरम और त्रिपुरा। क्या मणिपुर की सीमा नहीं लगती बांग्लादेश के साथ? नहीं सर, मणिपुर की सीमा सर नहीं लगती है। अच्छा, जो भारत का विदेश नीति है उसमें क्या आप कुछ बदलाव देख रहे हैं हाल फिलहाल के सालों में? हाँ सर, इधर बांग्लादेश मतलब इधर जो है अपने भारत के फॉरेन पॉलिसी में एक बदलाव देखा जा रहा है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। पहले इंडिया जो है सर वो नॉन अलाइन मूवमेंट को सर फॉलो करता था और सभी कंट्री से सर मतलब उतना संबंध अच्छा स्थापित नहीं करता था, लेकिन अभी देखा जा रहा है कि मल्टीलैटरलिज्म इसको परस्यू किया जा रहा है। लंबे समय के बाद हम लोग सऊदी अरेबिया, यूएई से इंगेज कर रहे हैं। एक तरफ हम लोग अमेरिका से डिफेंस डील कर रहे हैं तो दूसरी तरफ रशिया से भी कर रहे हैं। इवन दो बॉर्डर डिस्प्यूट हमारा चल रहा है, पर चाइना हमेशा हमारा लार्जेस्ट ट्रेडिंग पार्टनर भी रह रहा है।
और हम लोग बाकी देशों से भी जो सर आ, मतलब अपने रिलेशन को और अच्छा कर रहे हैं। तो हम लोग जो है सर नॉन अलाइनमेंट से सर मल्टी अलाइनमेंट की तरफ जो है मूव कर चुके हैं। अच्छा, क्या आप टू स्टेट थ्योरी के बारे में जानते हैं? हाँ सर, टू स्टेट थ्योरी जो है सर वो इजराइल और पैलेस्टीन के को एग्जिस्टेंस से है सर। भारत का इस पे क्या स्टैंड है? सर भारत जो है वो टू स्टेट थ्योरी को सपोर्ट करता है सर। हम ये चाहते हैं कि इजराइल का अपना अस्तित्व तो बना ही रहे, साथ ही साथ जो फिलिस्तीनी हैं जो इधर उधर स्कैटर्ड हैं और मतलब बहुत बैड क्वालिटी ऑफ लाइफ जी रहे हैं, उनका भी पर्टिकुलर एग्जिस्टेंस हो। जो पैलेस्तीनी हैं वो अभी कहाँ कहाँ बिखरे हुए हैं सर? जैसे तीन पार्ट में वो बिखरे हुए हैं, मुख्यतः गाजा स्ट्रिप, वेस्ट बैंक और कुछ गोलन हाइट्स में। हिजबुल्लाह और हमास हमेशा न्यूज़ में चलते रहता है, क्या है ये? सर हिजबुल्लाह और हमास दोनों आतंकवादी संगठन है सर। जो हिजबुल्लाह है वो लेबनान बेस्ड है और जो हमास है ये गाजा स्ट्रिप बेस्ड है सर, और दोनों को कहीं ना कहीं ईरान के द्वारा सर फंडिंग की जाती है। अगला क्वेश्चन उसी पे है कि बाकी मुस्लिम कंट्रीज हम देखते हैं कि जैसे सऊदी अरेबिया है, यूएई है, उससे संबंध जो है इजराइल के उतने ख़राब नहीं है जितना ईरान के साथ है, ऐसा क्यों है? सर बदलते जियोपॉलिटिकल सिचुएशन में हमने ये देखा, खासकर कोविड के बाद, कि चाइना और अमेरिका दोनों के बीच में काफ़ी गैप आ गया और चाइना को सर रशिया का साथ मिल गया। इस दूरी को कम करने के लिए या इस मतलब इससे निपटने के लिए सर अमेरिका जो है वो चाहता है कि उसके जो भी साथी हैं उनमें सर दोस्ती हो जाए, इसलिए उसके पहल पे सर अब्राहम एकॉर्ड हुआ और इजराइल, यूएई, बहरीन ये सर सब करीब आए। और अब जो सर अक्टूबर 2023 में हमास का हमला हुआ उस समय सऊदी अरेबिया और इजराइल का डील होने वाला था, तो कहीं ना कहीं बाकी मुस्लिम कंट्रीज के करीब आने की वजह से ईरान आइसोलेट हो जाता और इसी को रोकने के लिए ईरान जो है, ईरान ने इंस्टिगेट किया हमास को और हमास ने जो है सर हमला किया और जो अभी डिस्टर्बेंस है वो उसकी वजह से स्टार्ट हुआ। और अब तो ओपनली सर ईरान इजराइल का भी सर जो है वो डिस्प्यूट सामने आ गया, उनके बीच बीच में सर युद्ध चल रहा है सर। अच्छा ये बताइए कि यूक्रेन रशिया पे आप क्या कहना चाहेंगे? सर यूक्रेन रशिया में ये सर ग्लोबल पीस और सिक्योरिटी के लिए सही नहीं है और ये हाई टाइम है कि जो भी इंटरनेशनल फोर्सेस हैं, यूएन हो गए, आपके उसके एजेंसीज हो गए, या फिर जो भी उस पोजीशन पे वैसे कंट्रीज़ हैं, अमेरिका, चाइना, ये लोग को सर सामने आके और सर सीज़ फायर करवाना चाहिए। भारत से भी सर अच्छा संबंध है, रशिया का भी, यूक्रेन का भी, तो इंडिया को भी सर इसमें सर हस्तक्षेप करना चाहिए सर, क्योंकि ये जो ग्लोबल वॉर चल रहा है इससे कई मासूम मारे जा रहे हैं और काफ़ी प्रॉब्लम सर फेस किया जा रहा है। ठीक है, आप जा सकते हैं।